Hello friends, you are welcome in million concepts of English. हमारा जो टीजीटी का सिलेबस है वो लगभग पूरा हो गया है, जिसमें हम आपके जो फोर राइटर्स हैं उनकी बायोग्राफी, उनके वर्क, उन पर क्रिटिकल कमेंट जो डिफरेंट क्रिटिक्स ने किए हैं और उनका कंट्रीब्यूशन टोटल के बारे में हम जान चुके हैं। इसके अलावा एम एच अब्राहम की बुक से लगभग बारह वीडियो हमने लिटरेरी टर्म्स पढ़ी हैं। इसके अलावा पोइट्री, प्रोज, ड्रामा की जो जेनर हैं, लिरिक और आपके फिक्शन के जो टाइप हैं, सब कुछ हमने पढ़ चुके हैं। इसके साथ साथ फिगर्स ऑफ स्पीच भी सब पढ़ चुके हैं और जो बचा है वो है आपका history of English literature, जिसमें आज रीस्टोरेशन पीरियड पढ़ेंगे। यहाँ तक हम पहुँच चुके हैं और ये एज ऑफ ड्राइडन भी कही जाती है सोलह सौ से लेकर के सत्रह सौ तक, सोलह सौ साठ से लेकर सत्रह सौ तक। और इस एज के जो रिप्रेजेंटेटिव राइटर हैं जॉन ड्राइडन, तो इनको हम सेपरेट भी पढ़ेंगे क्योंकि इनसे प्रश्न बनते हैं। चलिए शुरू करते हैं और वो पॉइंट जान लें जिनके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और ये वीडियो लंबा होने वाला है तो please have patience. Rulers of this period और इस पीरियड को रीस्टोरेशन पीरियड क्यों कहा जाता है ये भी जानेंगे। Charles second, James second, Mary second और विलियम थर्ड। और चार्ल्स सेकंड के रीस्टोरेशन के समय ही ओब्लियन एक्ट पारित होता है, इसके बारे में जानेंगे क्या है। ट्रीटी ऑफ डोवर और पॉपिस प्लॉट दोनों ही इवेंट जो हैं चार्ल्स सेकंड के शासनकाल में बहुत बड़ा महत्व रखती हैं, उनको जानेंगे। और इस दौरान इंग्लैंड जो है दो पार्टियों में डिवाइड हो जाता है, the wig और the Tories. Glorious revolution क्या है और क्या कारण रहे, इनको जानेंगे। सोशल इवेंट्स में आपकी दो घटनाएँ हैं, एक ग्रेट प्लेग ऑफ लंदन है और दूसरी ग्रेट फायर ऑफ लंदन। अब जो हम पढ़ने वाले हैं मेन तो यही है कि लिटरेचर ऑफ द पीरियड। देखिए इस पीरियड में जो डेवलप होता है वो हीरोइक ट्रेजेडी डेवलप होती है और कॉमेडी ऑफ मैनर्स, सटायर और पेनेजेरिक जो पोइट्री है इसका डेवलपमेंट होता है। और इन सब से बढ़कर इस एज की जो लिटरेरी करैक्टरिस्टिक्स हैं उनके बारे में जानेंगे। तो समझ गए होंगे, बहुत ज़्यादा पढ़ने वाले हैं हम लोग।
अब जो रूलर्स हैं Charles second, James second, Mary और विलियम थर्ड, कुल मिलाकर के ये सत्रह सौ तक रहते हैं। टोटल के बारे में जानेंगे। और जैसा कि पिछले वीडियो में हम पढ़ चुके हैं उसको भी देख लेना आप। और पहले इसमें जान ले रहे हैं थोड़ा सा बैकग्राउंड के बारे में, why this period is called restoration. तो रीस्टोरेशन का मतलब होता है पुनः गद्दी पर बैठना। तो नेचुरल है कि बीच में कोई भी व्यक्ति गद्दी पे नहीं रहा होगा। रीस्टोरेशन का तो मतलब यही है। जिस प्रकार पुनर्जागरण होता है रेनेसां, तो पुनर्जागरण उसी को तो कराया जाएगा जो पहले सो गया हो। तो ऐसे ही बैकग्राउंड के बारे में जाने हैं। आपका सिविल वार 1642 से शुरू होता है और सोलह सौ उनचास तक चलता है। सोलह सौ उनचास में King Charles first was executed on 30 January 1649. Crom, Oliver Cromwell became Lord Protector and after his death his son Richard Cromwell. 30 जनवरी सोलह सौ उनचास को किंग चार्ल्स फर्स्ट को उनको बीहेडेड कर दिया जाता है, फांसी दे दी जाती है और फिर ओलिवर क्रॉमवेल लॉर्ड प्रोटेक्टर बनते हैं। और सोलह सौ अट्ठावन में मृत्यु के बाद उनका पुत्र जो है रिचर्ड क्रॉमवेल बनता है, जो दस बारह महीने ही गद्दी पे रहता है और छोड़ देता है। तो इस पीरियड को, जिस पीरियड में आपका सोलह सौ उनचास से लेकर सोलह सौ साठ तक का जो पीरियड है वो कॉमनवेल्थ पीरियड कहला जाता है। इसमें कोई किंग नहीं होता है, बल्कि क्रॉमवेल लॉर्ड प्रोटेक्टर कहलाते हैं। ये संसद के प्रोटेक्टर हैं, जो इंग्लिश पीपल हैं उनके प्रोटेक्टर के रूप में जाने जाते हैं, कोई राजा नहीं होता है। तो राजा ना होने के कारण देखिए सोलह सौ उनचास से लेके और सोलह सौ साठ तक कोई राजा नहीं होता है, तो इस पीरियड को कहा जाता है इंटेरेग्नम पीरियड, यानी कि दो शासन कालों के बीच का समय जो है इंटेरेग्नम, इंटेरेग्नम पीरियड कहलाता है। और ये जो इंटेरेग्नम, इंटेरेग्नम है ये है प्यूरिटन इंटेरेग्नम, क्योंकि यहाँ पर क्रॉमवेल प्यूरिटन होते हैं और ये प्यूरिटन शासनकाल कहलाता है। तो आप जानते हैं कि सोलह सौ इक्यावन में इंग्लिश सिविल वार का समाप्त होता है बैटल ऑफ वॉर्सेस्टर में, क्योंकि उस समय चार्ल्स फर्स्ट का पुत्र चार्ल्स सेकंड जो है स्कॉटलैंड में शासन करता है और तीन सितंबर सोलह सौ इक्यावन को चार्ल्स सेकंड जो कि चार्ल्स फर्स्ट का पुत्र होता है इस वॉर्सेस्टर के युद्ध को हार जाता है और manage to escape and land in in Normandy France, और फ्रांस भागने में सफल हो जाता है और वहाँ नॉर्मैंडी में जाकर रहने लगता है। तो ये तो चार्ल्स सेकंड जो है वहाँ फ्रांस भाग जाते हैं, लेकिन जब ओलिवर क्रॉमवेल की डेथ हो जाती है तो रिचर्ड क्रॉमवेल भी बहुत लंबे समय तक नहीं रह पाते, तो फिर वहाँ का जो जनता है वो चार्ल्स सेकंड को फ्रांस से बुलवाते हैं। तो Charles second was called from France in 1660 to be the king of Scotland, sorry king of England. So this event is called the restoration of monarchy, यानी कि राज्य का दोबारा सिंहासन पर, राजा का दोबारा सिंहासन पर बैठना, ये रीस्टोरेशन कहलाता है। तो 1660 और चार्ल्स सेकंड 25 मई 1660 को जो है इंग्लैंड में अराइव करते हैं। और बहुत बड़ी बात है कि चार्ल्स सेकंड की मृत्यु जो होती है, बीहेडेड किया जाता है, वो किया जाता है डिवाइन राइट ऑफ किंग्स के कारण, क्योंकि जेम्स फर्स्ट इसको बात कर पारित करते हैं और इसका अर्थ है कि जो किंग है ही इज नॉट रिस्पॉन्सिबल और accountable for the common people even to the earthly power as parliament. वो कहते हैं कि राजा जो है किसी को भी जवाबदेही नहीं है, उसे ईश्वर की शक्ति प्रदान है, वो ईश्वर प्रदत्त शक्ति का धारण करने वाला है और वो किसी अर्थली पावर को, जैसे कि संसद है या और लॉर्ड्स है, उनको जवाबदेही नहीं है उसकी। तो ये डिवाइन राइट्स है, लेकिन अपने पिता की तरह इस डिवाइन राइट्स पे ये विश्वास नहीं करते। तो यही कारण है जैसे ही ये गद्दी पर बैठते हैं तो ओब्लियन एक्ट, जिसको कहते हैं सार्वजनिक क्षमादान, यानी कि जनरल एमनेस्टी, यानी कि जनरल एमनेस्टी बोलते हैं इसको, ये 29 अगस्त 1660 को ये इनेक्टेड कर देते हैं।
तो इस एक्ट के कारण हर व्यक्ति को जो कि आपकी कॉमनवेल्थ पीरियड के दौरान और सिविल वॉर के दौरान जो भी अपराधी रहे थे, जिन्होंने अपराध किया था, उन सबको जो है एमनेस्टी दे दी जाती है, यानी कि जनरल पार्डन उनको दे दिया जाता है। With the exception of certain crime such as murder, जो गंभीर अपराध थे और इवन जो मर्डर थे उनको छोड़कर सबको क्षमादान कर दिया जाता है। और दस लोग होते हैं जिनको डेथ ऑफ डेथ पनिशमेंट दिया जाता है। Ten people were sentence to death punishment. और इनमें आपको तीन नाम जरूर याद कर लें जिनको डेथ सेंटेंस दिया जाता है, वो हैं आपके Oliver Cromwell, Henry Ireton, John Bradshaw were subject to posthumous decapitations. इनको मृत्यु के बाद इनके सिर को इनके धड़ से अलग कर दिया जाता है। मृत्यु के बाद, यानी कि इनकी कब्रों को में से इनको निकाला जाता है और आम लोगों के सामने पब्लिकली इनके सिर को इनके धड़ से अलग करके अलग-अलग फेंक दिया जाता है। यानी कि उनको कुल मिला के ये जो है ये क्या है, a dramatic and symbolic act. ये ड्रामेटिक और सिंबॉलिक एक्ट है। तो इसमें नाटकीय तौर पर और आपके कह सकते हैं जैसे कहते हैं प्रतीकात्मक तौर पर ये किया जाता है ताकि हमने इनकी मृत्यु के बाद भी इनको सजा दी। और सीधा साधा फायदा होता है, ये बहुत बड़ा पॉइंट है, सीधा साधा फायदा होता है जॉन मिल्टन को। पढ़ लेते हैं इस लाइन को। One of the people to benefit directly from the act was John Milton, who was released from prison, but two of his works were burned publicly. They are Iconoclasts, Defensio pro Populo Anglicano, जिसको फर्स्ट डिफेंस बोलते हैं। इन दो पुस्तकों को सार्वजनिक तौर पर पब्लिकली इनको जला दिया जाता है। तो इम्पोर्टेंट पॉइंट बनता है, बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है। चलिए थोड़ा और बात कर लेते हैं। देखिए क्यों बच पाए ये सजा से, कुछ दिन रहते हैं अंडरग्राउंड फिर बच जाते हैं। इनको बचाने के पीछे कारण बता रहा हूँ। इनके एक मित्र थे एंड्रयू मार्वेल, आपने सुना होगा एंड्रयू मार्वेल पोइट थे। ये एक बार उनका सिफारिश करते हैं, जब ये लैटिन सेक्रेटरी के पद पर होते हैं जॉन मिल्टन, तो अपने असिस्टेंट के रूप पर, तो उस समय सरकार नहीं मानती लेकिन फिर भी इनको रख लिया जाता है। लैटिन सेक्रेटरी के जो असिस्टेंट के पद पर इनको रख दिया जाता है, तभी से इनकी मित्रता बनती है। तो वही एंड्रयू मार्वेल इनको बचाते हैं। और बड़ी घटना है कि after the restoration of Charles second on August twenty first sixteen sixty theatre were reopened, और थिएटर जो है 1660 को पुनः खोल दिए जाते हैं। तो आप जानते हैं कि थिएटर जो है 1660 में खुलते हैं और 1642 में जो प्यूरिटन पार्लियामेंट होती है वो इसको रोक लगा देती है, और ये कहकर रोक लगाती है कि जो थिएटर जो हैं वो आपके इमोरल हैं और दूसरे डिवेस्टेड हैं, यानी कि भ्रष्ट हैं। तो भ्रष्टाचार का यानी कि ये समाज में भ्रष्टता फैलाते हैं, तो उस कारण लगा दिया जाता है। और फिर 1660 में रीओपन्ड होते हैं क्योंकि चार्ल्स सेकंड जो है पेटेंट ग्रांट करते हैं थॉमस किलिंग्रू को और सर विलियम डेविनेंट को, दोनों ड्रामेटिस्ट होते हैं। तो establish theatre, theatre were closed in fourteen sixteen forty two by the parliament. अब पॉलिटिकल इवेंट, ये दो पॉलिटिकल इवेंट हैं जो चार्ल्स सेकंड के लिए, चार्ल्स सेकंड के रेन में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानी जाती हैं। पहला है ट्रीटी ऑफ डोवर। पॉइंट पढ़ लेते हैं। It was the secret treaty between England and France. According to this treaty Charles second secretly promise to convert to Catholicism. Charles second was to receive pound two lakh in money and support six thousand French troop, troops if needed, so that he might declare himself a Roman Catholic. तो आप जानते हैं कि इंग्लैंड में प्रोटेस्टेंट होता है जिसको प्यूरिटन बोलते हैं। तो फ्रांस के लुइस फोर्टीन के साथ ये ट्रीटी कर लेते हैं और इसमें गुप्त ट्रीटी होती है। इसमें ये कहते हैं कि हम कैथोलिज्म को अपना लेंगे और कैथोलिज्म को अपनाकर लागू कर देंगे।
और इस ट्रीटी में इनको वादा किया जाता है लुइस फोर्टीन के द्वारा कि वो पर ईयर इनको दो लाख पाउंड का जो है धन देगा और ज़रूरत पड़ने पर जब कभी भी इन्हें ज़रूरत पड़ेगी युद्ध में तो अपने छः हज़ार जो फ्रेंच ट्रूप्स हैं उसकी मदद करेंगे। तो ये ट्रीटी लोगों को पता लगती है तो काफ़ी जो है विरोध होता है। और दूसरा यही कारण है कि इनको मारने के लिए जिस प्रकार जेम्स फर्स्ट 1605 में लंदन के इंग्लैंड के राजा बनते हैं तो उसको मारने के लिए आपका गन पाउडर प्लॉट बनाया जाता है, जिसको रॉबर्ट केट्सबाई प्लान करते हैं और पकड़े जाते हैं और मारे जाते हैं। तो इनको टाइटस ओएटस एक एंटी कैथोलिक व्यक्ति है और इस व्यक्ति ने प्लान बनाया था, कॉन्स्पिरेसी की थी चार्ल्स सेकंड को मारने की 1679 में। डेट भी याद रखेंगे और पॉपिस प्लाट का नाम याद रखेंगे। और टाइटस ओट्स जो है इंग्लिश प्रिस्ट था और एंटी एंटी कैथोलिक था, यानी कि प्रोटेस्टेंट था, जिसको प्यूरिटन बोलते हैं। और इन्हीं के दौरान में संसद जो है, पार्लियामेंट जो है पावर में होती है। राजा बहुत ज़्यादा वैल्यू नहीं रखते, पावर में होती है। और दो पार्टियों का गठन हो जाता है, एक होती है द विग्स और दूसरी होती है टोरीज। विग जो होती है वो सपोर्टर ऑफ द किंग्स होते हैं। दो बात में ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट जो बनेगा पॉइंट वो दो पार्टियों का गठन नहीं बनेगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि दोनों पार्टियों में कौन किसका सपोर्टर था, क्योंकि पिछले बार जब सिविल वॉर हुआ था तो सिविल वॉर में जो कैवेलियर थे, कैवेलियर वो किंग के सपोर्टर थे और जो राउंड हेड थे वो पार्लियामेंट के सपोर्टर थे, कॉमनवेल्थ गवर्नमेंट के सपोर्टर थे। तो यहाँ पर जो बिग पार्टी है वो आपकी सपोर्टर ऑफ द किंग है और जो आपकी टोरी है वो सपोर्टर ऑफ द पार्लियामेंट है। यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। अगला चार्ल्स सेकंड जो है आपके सोलह सौ पचासी में इनकी डेथ हो जाती है और फिर इनका भाई जेम्स फर्स्ट गद्दी पर बैठता है। तो देखिए जेम्स फर्स्ट जब गद्दी पर बैठता है तो ये कैथोलिक रानी से शादी कर लेता है और इसका जो चार वर्ष का शासन रहता है वो मिसरूल्ड भरा रहता है, यानी कि मिसरूल्ड रहता है, लोग इससे परेशान रहते हैं।
तो 1685 से लेकर 1688 तक बनते हैं। और King James second was Catholic, his wife was also Catholic. तो he was the last Catholic monarch of England, Scotland and Ireland. तो इसको लास्ट कैथोलिक रोमान जो है सम्राट माना जाता है, मोनार्क माना जाता है। तो इसके कैथोलिक रिलीजियन स्वीकार करने के कारण, एक्सेप्ट करने के कारण इसको जो है वहाँ के जो पार्लियामेंट है और लोग हैं, प्रेसिडेंट, वो इसको निकाल कर बाहर कर देते हैं, उसको भगा देते हैं। तो यही कारण है 1688 में, 1688 में ग्लोरियस रिवोल्यूशन का उदय होता है। तो देखिए ग्लोरियस जो रिवोल्यूशन है वो कोई आर्थिक क्रांति नहीं है, इकोनॉमी, इकोनॉमिकल क्रांति नहीं है, धन की क्रांति नहीं है, ना ही आपकी इंडस्ट्राइजेशन की क्रांति है, इंडस्ट्री वाली क्रांति नहीं है। ये क्रांति है रिलीजियन क्रांति है। क्या है? पॉलिटिकल और रिलीजियस रिवोल्यूशन है। तो ध्यान रखना, ग्लोरियस रिवोल्यूशन क्या है? ग्लोरियस रिवोल्यूशन जो है आपकी, मैंने लिखा नहीं है यहाँ पर, बता दे रहा हूँ। ग्लोरियस रिवोल्यूशन जो है आपकी पॉलिटिकल और रिलीजियस रिवोल्यूशन है। It was called also the revolution of 1688, 1688 की क्रांति के नाम से भी जाना जाता है। इसको शानदार क्रांति के नाम से भी जाना जाता है ग्लोरियस रिवोल्यूशन, और इसको ब्लडलेस रिवोल्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। बिकॉज क्योंकि किंग जेम्स फर्स्ट को गद्दी से हट उतार कर भगा दिया जाता है और उनकी पुत्री और दामाद को बुलाया जाता है और गद्दी पर बैठा दिया जाता है। तो बिना किसी खून खराबे के सारा कुछ शांति फैल जाती है। तो यही कारण इसको ब्लडलेस रिवोल्यूशन कहलाता है। टुक प्लेस फ्रॉम 1688 टू 1689, और 1689 में चार्ल्स, सॉरी आपके क्या थे आप, जेम्स सेकंड जो हैं, जेम्स सेकंड की पुत्री और उनके दामाद, यानी कि उसकी पुत्री के जो हस्बैंड है उनको बुलाया जाता है। तो इम्पोर्टेंट पॉइंट ये बन सकता है कि ग्लोरियस रिवोल्यूशन को कॉइन्ड किसने किया। तो glorious revolution was first coined by John Hampden in 1689। तो इस बात को ध्यान रखेंगे। दूसरी बात, the divine rights of king disappeared from English politics after the glorious revolution. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो शायद दोबारा बता दे रहा हूँ।
आपके जेम्स फर्स्ट 1603 में इंग्लैंड के सिंहासन पर बैठते हैं और 1688 में आपकी क्रांति होती है और इस दौरान से लेकर के 1688 तक, 1603 से लेकर 1688 तक डिवाइन राइट्स ऑफ किंग लागू रहता है। यानी कि राजा किंग जो है, जो मोनार्क है, is not accountable for any earthly power, जिसमें लॉर्ड्स हो सकते हैं, संसद हो सकती है, किसी भी अर्थली पावर के लिए जिम्मेदार, उत्तरदायी नहीं है। और वो उत्तरदायी किसके लिए है? गॉड के प्रति, क्योंकि डिवाइन राइट्स उसको किसने दिए हैं? ईश्वर ने दिए हैं। तो यहाँ पर ये जो भ्रम है, ये जो कन्फ्यूज़न है, ये जो मिथक है, वो 1688 में डिवाइन राइट्स जो है सदा के लिए समाप्त हो जाता है। अगली बात, it is involve the overthrown of Catholic king James first who was replaced by his Protestant daughter Mary and Dutch husband William of Orange. तो इन दोनों को बुलाया जाता है और दोनों लोग जो है ज्वाइंट रूलर्स होते हैं सोलह सौ नवासी से, यहाँ से ज्वाइंट रूलर्स बनते हैं और इसके बाद 1702 तक इनका शासन रहता है। मैरी जो है सोलह सौ चौरानवे में मर जाती है और जेम्स डाई जो है 1702 में मर जाते हैं। अब हम सोशल इवेंट्स की बात करें तो देखिए आपको बहुत ज़्यादा इसमें ध्यान नहीं रखना, केवल ये ध्यान रखना है कि ग्रेट प्लेग फैलता है जिसमें पचास हज़ार से ज़्यादा या एक लाख के लगभग लोग मारे जाते हैं और सोलह सौ पैंसठ से लेकर सोलह सौ छियासठ तक दो वर्ष प्लेग आता है। और पहले प्लेग आपका जो है फोर्टीन सेंचुरी में आया था, फोर्टीन सेंचुरी के लास्ट में, और ग्रेट फायर लंदन में रहती है सोलह सौ छियासठ में। बहुत बड़ी आग है और लाखों लोग मारे जाते हैं इसमें भी। ये इतनी भयंकर है कि एनस मिरेबिल, मिरेबिलिस ये रचना है ये जॉन ड्राइडन की, जो सोलह सौ सड़सठ में लिखते हैं, is a narrative poem describing the terrors of the great fire in London. तो इसको ड्राइडन जो है लंदन की आग के ऊपर लिखते हैं। अब बात करते हैं करेक्टरिस्टिक्स ऑफ द एज की। देखिए एज की जो करेक्टरिस्टिक्स हैं वो ध्यान रखिए, क्योंकि इन बातों को जो बताने जा रहे हैं इन बातों का साहित्य पर, लिटरेचर पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा है।
तो देखिए, Puritan regime had been too severe, it had repressed too many natural pleasures. इस पॉइंट की अगर हम बात करें तो आप जानते हैं कि 1642 में थिएटर बंद कर दिए जा-, जाते हैं और जो प्यूरिटन्स, जो पार्लियामेंट के लोग होते हैं प्यूरिटन्स, तो वो थिएटर को इमोरल और डिप्रेव्ड बोलते हैं, यानी कि अनैतिक और जिनको है भ्रष्ट मानते हैं। अब वो कहते हैं कि ड्रामा, फिक्शन जैसे जो जेनर हैं वो समाज को करप्ट करने के काम करते हैं। यही कारण है कि 1642 में जो है वो थिएटर बंद कर देते हैं। तो ये जो प्यूरिटन आपकी रेजिम होती है वो टू सेवर होती है, काफ़ी कठोर होती है। It had represented too many natural pleasures. तो जो रिप्रेस्ड कर दिया इसने, जो स्वाभाविक लोगों के आनंद थे उनको दबा के रख दिया, तो लोग बहुत तंग हो गए थे। तो now society has abandoned the decencies of life and reverence of law itself. तो इसके बाद जब रीस्टोरेशन होता है तो रीस्टोरेशन पीरियड में जो समाज है वो स्पॉन्टेनियस हो जाता है, स्वच्छंद हो जाता है, और जो डिसेंसीज हैं जीवन की, यानी जीवन, जीवन के जो शिष्टाचार हैं, डिसेंसीज हैं, जो एटिकेट्स हैं, उनको लोग छोड़ देते हैं, और जो लॉ का रिवरेंस है, जो रिस्पेक्ट है, श्रद्धा है कानून के प्रति, उन सबको क्या करते हैं, छोड़ देते हैं। तो यही कारण है कि जो हमारे डब्ल्यू जे लॉन्ग हैं वो इस पीरियड की जो कंपैरिजन है, इस पीरियड की जो कंपेयर करते हैं, socially, politically and morally London suggest an Italian city in the days of Medici. देखिए, 15वीं शताब्दी से लेकर के और अब के 16वीं शताब्दी, इन दो शताब्दियों के बीच में इंग्लैंड में एक, सॉरी, अ, इटली के फ्लोरेंस में, इटली के एक शहर है फ्लोरेंस, तो फ्लोरेंस में मेडिकी फैमिली हुआ करती थी जिसने 200 सालों तक शासन किया। तो इनके शासन में ये लोग बहुत जो है प्रॉस्पेरस थे और इनके जो महल थे वो सारी सुख सुविधाओं से भरे हुए थे और this family passed a luxurious life. तो यही कारण है इस पूरे वर्ल्ड में फेमस थी लग्जीरियस लाइफ के लिए। तो यही कारण है कि W J Long Charles second के शासनकाल की और वहाँ के जो सोसाइटी में जो लॉर्ड और कोर्ट की जो लाइफ थी उसको मेडिकी किस ज़माने से तुलना करती है।
और ये कहना है कि most of the dramatic literature of the time is atrocious as the character of court and society for which it was written. तो ये कह रहे हैं कि इस पीरियड में जो भी ड्रामा लिखे गए, देखिए लिखे गए कॉमेडी ऑफ मैनर्स और आपकी हीरोइक ट्रेजेडी, दोनों ही प्रकार की जो कॉमेडी और ट्रेजेडी हैं वो एट्रोशियस हैं, यानी कि उदंड टाइप की हैं। जिस प्रकार इनके कोर्ट का जो लोग थे, कोर्ट का जो रहन सहन था, उस कारण जैसा भी सोसाइटी होगी और मिरर ऑफ द सोसाइटी जो होता है वो लिटरेचर होती है, तो वैसी ही लिटरेचर लिखी गई। क्योंकि कोर्ट जो था वो वॉज फुल ऑफ फ्लेटर्स, चापलूसों से भरा हुआ था। पूरा कोर्ट जो है वो चापलूसों से भरा हुआ था। The House of Lords was largely increased by the creation of heredity titles and estate for ignoble men and shameless women who had flattered the king's vanity. Court चापलूसों से भरा हुआ था, लोगों को टाइटल जो है हेरिडिटरी दिए जाने लगे, यानी कि बाप को मिला, बच्चों को मिला, उनके बच्चों को मिला, लगातार, यानी कि पैतृक तौर पे उनको जो है टाइटल्स दिए जाने लगे। राजा चापलूसी पसंद हो गया तो जो महिलाएँ थीं वो राजा के घमंड के कारण उसकी चापलूसी किया करते थे। तो डब्ल्यू जी लैंग एक बात और कहते हैं कि जो ये जो लाइफ अभी बताई गई है कि कोर्ट की जो लाइफ थी चापलूसी से भरी हुई थी, लोग इमोरल थे और आपके करप्ट थे, लेकिन वो कह रहे हैं though the king and the court and high society of this period aroused our disgust और पिटी, कि जो कोर्ट लाइफ है इस पे चाहे हम डिसगस्ट करें, घृणा करें या इस पर दया दिखाएँ, लेकिन the private life of England remained honest and pure even the worst days of restoration. तो ये रीस्टोरेशन पीरियड को सबसे बुरा समय बताते हैं। तो इस वर्स्ट पीरियड में भी जो कॉमन पीपल थे उनने प्यूरिटी को और ऑनेस्टी पर होल्ड रखा, आम लोग ईमानदार थे। तो ये उसकी सोशल कंडीशंस के बारे में हमने बात की। अब हम लिटरेरी कंडीशन के बारे में बात करते हैं कि लिटरेरी क्रिटिक्स जो है करैक्टरिस्टिक्स क्या हैं इस पीरियड की लिटरेचर की।
तो आप बहुत ध्यान से इस पहले पॉइंट को समझिए कि चार्ल्स सेकंड जो है spent many years in exile in France. During this period he not only came under the influence of French culture but also developed liking for French literature. सोलह सौ इक्यावन से लेकर के सोलह सौ साठ तक ये जो आपके नौ दस वर्ष का समय है ये फ्रांस में व्यतीत करते हैं। तो उस दौरान फ्रेंच कल्चर, फ्रेंच की लिटरेचर इनको बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है। अब बहुत ध्यान देने वाली बात है, जो हंसी, जिसको सुनकर हम हंसी आती है कि इसमें जो फेमस फ्रेंच राइटर्स थे इस ज़माने के, किस ज़माने के, फ्रांस के, लुइस फोर्टीन्थ के, तो कॉर्नेल, जिसको कॉर्नील, जिसका फुल नाम है पियरे कॉर्नील, रेसिन, इनका फुल नाम है जीन रेसिन, मॉलियर और आपके बोइलू। तो ये जो राइटर्स हैं इनको मैक्सिमम तौर पर कॉपी किया गया। और जो इम्पोर्टेंट बात है जिस पर मैं कह रहा था हंसी आएगी, वो यह है कि कोई भी व्यक्ति किसी भी कल्चर को अगर फॉलो करता है तो वो क्या फॉलो करेगा, उसकी अच्छाइयाँ फॉलो करेगा और बुराइयाँ छोड़ देगा। लेकिन यहाँ पर इन्होंने उल्टा किया। English writers imitated the French blindly, rather they copied vice of French comedy without any of its wits और डेलिकेसी और एबंडेंट आइडियाज। यहाँ कहना चाह रहे हैं कि जब इन्होंने कॉपी किया तो फ्रेंच के जो आपके लिटरेचर थी उसकी बुराइयों को कॉपी किया, और उस कॉमेडी में, फ्रेंच की कॉमेडी में जो डेलिकेसी थी, जो बिट थी और जो विनम्रता थी उसको छोड़ दिया और बुराइयों को कॉपी किया। अब जब इन्होंने बुराइयों को कॉपी किया तो वहाँ के राइटर्स कोई बुरे थोड़ी नहीं थे। देखिए हमने यही राइटर्स के बारे में तो जाना है। देखिए जो आपके कॉर्नील हैं, जिनका पूरा नाम पियरे कॉर्नील है, ये आपके सेवनटीन्थ सेंचुरी के क्लासिकल ट्रेजेडी के राइटर थे। इन्होंने क्लासिकल ट्रेजेडी लिखी और सॉरी, और आपके जो रेसिन है, जिनको जीन रेसिन, जीन रेसिन नाम है फुल इनका, इन्होंने भी क्लासिकल ट्रेजेडी लिखी। और मोलेर, मॉलियर जो हैं, इनको फ्रेंच एक्टर, प्लेराइट और पोइट हैं, और ये हैं फेमस अपनी कॉमेडीज़ के लिए। और इन्होंने जो कॉमेडी लिखी मोली, मॉलियर ने, तो मॉलियर ने जो कॉमेडी लिखी वो आपकी सटारिकल कॉमेडी थी। तो मैक्सिमम जो आपके कॉमेडी ऑफ मैनर्स के राइटर रहे हैं इंग्लैंड में, तो इन्होंने मॉलियर को और वोलियो को कॉपी किया है। और वोलियो जो है पोइट हैं और ये भी आपके सटायरिस्ट हैं। तो ये राइटर जो है मैक्सिमम तौर कर, तौर पर इनको कॉपी किया गया, और जिन्होंने कॉपी किया उनमें नाम आते हैं आपके Rochester, plays of Dryden, Wycherley, Congreve, Vanberg, और ये जो राइटर थे इन्होंने कॉपी किया। तो इस कारण all popular in their plays are most unreadable. कारण क्या है, पॉपुलर जरूर रहे हैं लेकिन इनकी रचनाएँ जो हैं वो मोस्ट अनरीडेबल है, लोग पढ़ना नहीं चाहते। क्यों? क्योंकि इन्होंने व्यभिचार के बारे में लिखा है, जिसको हम अपने सब समाज में नहीं पढ़ सकते। तो यही कारण है, जो इम्पोर्टेंट पॉइंट यह है कि जॉन मिल्टन ने अपने पैराडाइज लॉस्ट में, पैराडाइज लॉस्ट में जो आपके कोर्ट राइटर्स हैं उनको क्या कहा है, son of Belial flown with insolence and wine, यानी कि बेलियल के पुत्र। देखिए बेलियल एक करेक्टर है पैराडाइज लॉस्ट में जो कि सबसे लास्ट में आता है, और ये वाइन का देवता होता है। तो उसी बैन और भ्रष्टाचार का, यानी कि भ्रष्ट होता है, व्यभिचार का देवता होता है। तो यही कारण है कि उनकी तुलना, जो कोर्ट राइटर्स की तुलना उन्होंने बेलियल से कर दी। Is a good expression of vile character of the court writers of the age. तो ये इस एज के कोर्ट राइटर्स को दर्शाता है। तो इस लाइन का अर्थ पढ़ते हैं, सन ऑफ बेलियल, बेलियल के पुत्र, flown with insolence and wine, जो बदतमीजी और शराब में जो है उड़ते रहते हैं।
The period from 1660 to 1700 is mentioned at the age of Dryden. क्यों कहा जाता है? क्योंकि ड्राइडन इस एज के रिप्रेजेंटेटिव पोइट रहे हैं और in the literature of the restoration we notes sudden breaking away from old standard just as the society broke from the restraint. तो देखिए प्यूरिटन सोसाइटी में आप जानते हैं कि प्यूरिटन मेटाफिजिकल कैवलियर पोइट रहे हैं, उनकी जो वर्क्स रहे हैं वो शिक्षाप्रद रहे हैं और उस एज के स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग ही वो अपने समाज को प्रेजेंट करते हैं। तो इस एज ने, रिस्टोरेशन पीरियड ने जो ओल्ड स्टैंडर्ड थे उनको तोड़ दिया और जैसी सोसाइटी बनी, just as the society broke away from the restraint, वैसे ही उनकी रचनाएँ थी। और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये कि इस एज में शेक्सपियर और जो एलिजाबेथन, दूसरे एलिजाबेथन राइटर्स थे उनको फॉलो नहीं किया गया, जबकि पिछले पीरियड में और इस पीरियड के बाद नेक्स्ट पीरियड में और इवन टू आपके जो रोमांटिक पीरियड हैं उसमें एलिजाबेथन राइटर्स बहुत ज़्यादा फॉलो किए गए हैं। तो आप तो जानते ही हैं कि इन्होंने आपके एलिजाबेथन राइटर्स को फॉलो ना करके literary man begin to imitate French writers. तो यहाँ पर जो फेमस पॉइंट ये है, इम्पोर्टेंट पॉइंट भी है कि एक डायरेक्ट रहे हैं सैमुअल पेप्सी, सैमुअल पेप्सी, तो उन्होंने डायरी लिखी है 1660 से लेकर 1600 तक डायरी है। तो वो उसमें लिखते हैं मिड समर नाइट जो प्ले खेला जाता है उसको देखने के बाद क्या कहते हैं, he has been to see a play called Midsummer Night's Dream but that he will never go again to hear Shakespeare. तो मिड समर नाइट ड्रीम के बारे में कहते हैं कि उन्होंने मिड समर नाइट ड्रीम देखा और भाई ये कहने जा रहे हैं कि इस प्ले को यानी विलियम शेक्सपियर को वो कभी दोबारा नहीं सुनेंगे। For it is the most insipid ridiculous play that ever I saw in my life, कि ये सबसे ज़्यादा इंसिपिड प्ले है। इंसिपिड का मतलब है काफ़ी घृणा भरा।
और रिडिकुलस माने हास्यास्पद प्ले है, ये बात ये कहते हैं। तो इंसिपिड का मतलब हुआ यहाँ पर जिसको कहते हैं बेस्वाद कह सकते हो आप, बेस्वाद कहोगे या आप कहते हो रसहीन, तो इंसिपिड का मतलब रसहीन। तो ये कहते हैं कि ये प्ले जो है काफ़ी रसहीन है और हास्यास्पद है, तो ऐसे प्ले को मैं दोबारा कभी देखना, यानी कि विलियम शेक्सपियर को ही दोबारा देखना पसंद नहीं करूँगा। और एक दूसरे अदर डायरिस्ट हैं जॉन एबेलिन, जो ये भी सैमुअल पेप्सी के यानी कि रिस्टोरेशन के समकालीन रहे हैं। तो ये कहते हैं I saw Hamlet played but now the old plays begin to disgust this refine age, कि मैंने हैमलेट देखा और जितने पुराने प्ले हैं वो डिसगस्टेड माने घृणा पैदा करने वाले इस रिफाइंड एज में हो गए हैं, और अपनी एज को वो रिफाइंड एज बोलते हैं, यानी कि शुद्ध एज कहते हैं। जबकि आप भी जानते हैं कि रिस्टोरेशन पीरियड एलिजाबेथन पीरियड के बराबर शुद्ध कैसे हो सकती है। Since his majesty's being so long abroad, और ऐसा परिष्कृत एज इसलिए भी है, रिफाइंड एज इसलिए भी है क्योंकि जो मजेस्टी है चार्ल्स सेकंड जो है वो काफ़ी लंबे समय विदेश में रहे हैं, और विदेश में रहे हैं तो बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं पढ़ लिख कर आ गए होंगे, ये सोचते होंगे खैर। और अगला जो पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये वाला, कि जो इस एज की जो लिटरेरी टेंडेंसीज थी वो चेंज हो गई। पहले आपकी रोमांटिक लिखी जाती थी और इमेजिनेशन उनकी रोमांटिक हुआ करती थी। अब इन्होंने जो लिटरेरी टेंडेंसी बन गई वो आपकी the tendency to realism and directness and simplicity of expression, यानी कि रचनाओं को वास्तविकता पर, रियलिज्म पर लिखा जाने लगा और directness of simplicity and expression जिसको बोलते हैं हम फॉर्मेलिज्म। फॉर्मेलिज्म होता है किसी भी बात को बिना लाग लपेट के सीधे सीधे कहना, यानी कि डायरेक्ट और सिंप्लिसिटी ऑफ एक्सप्रेशन। तो ये दो आपकी लिटरेरी टेंडेंसीज मिलती हैं। रियलिज्म के बारे में इन्होंने क्या किया, the early restoration writers sought to paint realistic picture of a corrupt court and society, यानी कि जो उन्हें शुरुआत की रचना इनकी बिल्कुल जैसा सोसाइटी करप्ट थी, कोर्ट करप्ट था, उसको ज्यों का त्यों उन्होंने लिख डाला। They emphasize vice rather than virtue and gave as coarse low plays without interest और मोरल सिग्निफिकेंस। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये।
कि इन्होंने रियलिज्म को तो दिखाया, तो रियलिज्म में दोनों चीज़ें होती हैं, अच्छाई भी होती है और बुराई भी होती है, लेकिन इन्होंने अपनी रचनाओं में बुराई को शामिल किया और वर्च्यू को छोड़ दिया। फॉर्मलिज्म में ज्यों का त्यों, तो देखिए फॉर्मलिज्म एक स्टाइल होती है swelling of style. Swelling of style का मतलब होता है काफ़ी ईडियम्स, फ्रेजेस का, फिगर्स ऑफ स्पीच का, यानी कि और दूसरे लिटरेरी टर्म्स का प्रयोग करना जिससे जो है बात घुमा फिरा कर प्रस्तुत की जाए, सुंदर लगे। लेकिन इन्होंने क्या किया, and they adopted the close naked natural way of speaking, यानी कि उन्होंने स्पीकिंग का नेचुरल वे और डायरेक्ट वे अपनाया। तो यही कारण है, यही कारण है कि उन्होंने स्वेलिंग ऑफ स्टाइल को ना अपना करके डायरेक्ट स्टाइल को, जिसको फॉर्मलिज्म कहते हैं, और रियलिज्म को अपनाया। और यही कारण है कि it neglected poetry, romantic poetry. तो पहले रोमांटिक पोइट्री थी, प्यूरिटन आपके एलिजाबेथन एज में रोमांटिक पोइट्री रही है। वहाँ क्लासिकल जो राइटर रहे हैं वो बेन जॉनसन रहे हैं। In which youth is essential interested, it led to a keener study of the practical motives which govern human action. तो इन्होंने अपनी रचनाओं में प्रैक्टिकल मोटिव अपनाया और जो इमेजिनेशन थी उसको छोड़ दिया। अब हम राइटर्स के बारे में बात करेंगे तो रिस्टोरेशन लिटरेचर जो है एडोप्टेशन ऑफ हीरोइक कपलेट को इन्होंने अपनाया। और ड्राइडन ने हीरोइक कपलेट, इस लाइन को पढ़ ले रहे हैं, Dryden made the heroic couplet a literary fashion, gave it mechanical perfection from monotonous verse. देखिए जब चौसर ने हीरोइक कपलेट को जन्म दिया तो वो मोनोटोनियस टाइप के था, तो इन्होंने अपने रचनाओं में वैरायटी को अपनाया और मैकेनिकल इसको परफेक्शन पूरा किया। अब जो लिटरेरी फॉर्म्स हैं, देखिए आप कॉमेडी ऑफ मैनर्स हैं, हीरोइक प्लेस हैं, पेंजरिक पोइम्स हैं जिसको प्रशंसात्मक गीत बोलते हैं, उसके बारे में, और सटायर, इनके बारे में जान लेते हैं। कॉमेडी ऑफ मैनर्स क्या है? देखिए कॉमेडी ऑफ मैनर्स, पहले मैनर्स को समझ लीजिए। देखिए मैनर्स का मतलब होता है शिष्टाचार, हमारा रहन सहन, हमारे सोशल की, सोसाइटी की जो कंडीशंस हैं, हम किस प्रकार अपनी सोसाइटी में रहते हैं, हमारी सोसाइटी में किस प्रकार का, वो सब दर्शाया जाता है। तो the comedy of manners which portrayed the The comedy of manners which portrayed the sophisticated life of the dominant class of society. तो इन, इन कॉमेडी ऑफ मैनर्स में जो आपके राज दरबारों की एक कोर्ट लाइफ है या लॉर्ड और लेडीज़ की लाइफ है, यानी कि सफोकेटेड लाइफ को इन्होंने अपनाया और उन्हें दिखाया गया। Plot usually revolves around the intrigues of lust, greed and self interest, cynicism of the characters. इन्होंने इंट्रीग्यूस ऑफ लस्ट दिखाया, यानी कि व्यभिचार दिखाया। साइनिसिज्म यानी कि लोगों के बीच पनपती जो साइनिसिज्म थी, जो कुटिल चालें थी, कुटिलता थी, उसको दिखाया। तो इस प्रकार उन्होंने सोसाइटी की बुराइयों को जो है दिखाया। और इसके मेन राइटर्स जो हैं आपके वो विलियम बाइसरले, विलियम कॉन्ग्रीव और जॉर्ज इथरेज हैं। इनकी मेन रचना है द कंट्री वाइफ 1675 में लिखी गई, the way of the world Congreve की रचना है और जॉर्ज इथरेज की रचना मेन है she would if she could. और हीरोइक प्लेज लिखे गए। तो देखिए हीरोइक प्लेज का मतलब है इन्होंने जो वर्ल्ड के हीरो रहे हैं उनके ऊपर लिखा। और heroic drama influenced by French classical tragedy and its dramatic unities. ये इंपॉर्टेंट है कि फ्रेंच क्लासिकल, ये प्रश्न पूछा जाता है कि हीरोइक ड्रामा लिखे गए तो वो किससे प्रभावित थे, रोमन, ग्रीक, फ्रेंच और या आप किसी और इंग्लैंड के जो क्लासिकल टाइम है उसके बारे में। और इसके मेन जो राइटर हैं वो आपके जॉन ड्राइडन हैं, जिनकी द इंडियन एम्परर 1665 का प्ले है, heroic play, the conquest of Granada या ऑल फॉर लव जो कि एंटोनी और क्लियोपेट्रा पर लिखा गया है। रोजर बॉयल का है ब्लैक प्रिंस और दूसरे प्ले राइट हैं आपके William Davenant, Thomas Otway, Nathaniel Lee, John Crown. ये एज सटायर की एज कहला जाती है, हालांकि इसके बाद सटायर बहुत ज़्यादा लिखे गए, लेकिन यहाँ से सटायर की शुरुआत हो जाती है। और जॉन ड्राइडन जो है आपके बहुत बड़े सटायरिस्ट माने जाते हैं। इनकी रचना है मेल फेकनो और right written in heroic couplet consider the best satire. और दूसरी है एब्सोलम एंड एक्विटेबल।
एगिटोपल, ये आपके बाइबल की स्टोरी डेविड एंड एब्सोलम पर बेस्ड है। Is undoubtedly the most powerful political satire in our language, और ये हमारी लैंग्वेज का पॉलिटिकल सटायर माना जाता है। तो देखिए पॉलिटिकल सटायर, आपका सोशल सटायर, या आपको जो सोसाइटी पर लिखा गया है उसके सटायर, कई प्रकार के सटायर होते हैं। तो इस तरह से भी पूछा जा सकता है। सैमुअल बटलर का ह्यूडब्रास जो है आपका प्यूरिटन पर किया गया सटायर है, और एंड्रू मार्वेल का द रिहर्सल ट्रांसपोज्ड ये भी आपका सटायर है, was attack on the Samuel Parker. तो जो सैमुअल पार्कर जो है वो आपके इंग्लिश चर्चमैन हैं। किंग जेम्स सेकंड जो है इनको ऑक्सफोर्ड के बिशप बना देते हैं सोलह सौ छियासी में, तो ये इन पर सटायर है। और पैनेजरिक पोइट्री की शुरुआत तो देखिए, पैनेजरिक जो होता है वो स्तुति गीत होता है, प्रशंसा गीत होता है। तो यहाँ पर आपके चार्ल्स सेकंड का जब रिस्टोरेशन होता है तो उनके वेलकम में और गीत लिखे जाते हैं, तो उनको पेनजेरिक गीत बोलते हैं। तो और पेनजेरिक की जो रचनाएँ हैं आपकी, वो सबसे शुरुआत तो आपकी रोमन और ग्रीक में होती हैं, लेकिन इंग्लैंड में पहले भी लिखी जा चुकी हैं, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा मात्रा में शुरू होती हैं। तो the history of English verse panegyric begin with the Stuart succession in the restoration period. तो स्टुअर्ट सक्सेशन रिस्टोरेशन पीरियड में शुरू होती हैं। हालांकि जेम्स फर्स्ट आपके जो 1603 में स्टुअर्ट किंग बनते हैं तो यहीं से भी शुरू हो जाती हैं, क्योंकि यहाँ पर जो पेनजेरिक लिखी जाती हैं जेम्स फर्स्ट के लिए, वो लिखते हैं सैमुअल डेनियल जो 1603 में एक रचना लिखते हैं restoration, and identifies James with the restored ideals. और ये उनसे मांग करते हैं या ये बताना चाहते हैं कि जेम्स फर्स्ट जो है गद्दी पे बैठ गए हैं, तो उनके बैठने से जो आइडियल्स हैं उनकी भी स्थापना हो गई है। तो ये पेनजेरिक लिखते हैं। और सैमुअल डेनियल और बेन जॉनसन, उस, उसके बाद बेन जॉनसन भी लिखते हैं, whose panegyric to James first proved model for other poets. तो ड्राइडन जो होते हैं वो डेनियल और आपके Ben Jonson, sorry Ben Jonson को फॉलो करते हैं। Dryden restoration panegyric respond directly to the tradition establish by Daniel और एंड जॉनसन, यानी कि इनकी जिस प्रकार इनकी पेनेजेरिक लिखी उसी को ये फॉलो करते हैं। तो जॉन ड्राइडन की जो रचना है एस्ट्रिया रिडक्स, तो देखिए पूछा क्या जाएगा, पूछा जाएगा कि आपकी एस्ट्रिया रिडक्स जो रचना है वो एक सटायर है, पेनेजेरिक है या अदर टाइप की पोइट्री है। तो आप poem to welcome Charles second, दूसरी है panegyric to his sacred majesty. तो ये जो प्रशंसा गीत है चार्ल्स सेकंड के कोरोनेशन पे है, राज्याभिषेक पर लिखी गई रचना है। तो आज के लिए इतना ही, उम्मीद कर रहे हैं आपको पसंद आया होगा। Thank you, all the best.